हाय गुड मॉर्निंग सत श्री अकाल आदाब नमस्कार वणकम जय हिंद। कैसे हो दोस्तों? मैं हूँ ਤੁਹਾਡਾ अपना डॉक्टर DR NAVNEET KALRA। टॉपिक एक ऐसा टॉपिक डायबिटीज़ से रिलेटेड, शुगर से रिलेटेड, क्योंकि शुगर एक ऐसी बीमारी है, मुझे लगता है हर तीसरे इंसान को शुगर और बीपी भारत में हो चुका है आफ्टर द एज ऑफ 40। ऐसा लगता है मुझे। मैंने कोई आंकड़े देखे नहीं हैं, मेरे अपने आंकड़े हैं, दिमाग के आंकड़े। चलिए आज मैं आपको कुछ बताने जा रहा हूँ कि कई बार स्किन में कुछ ऐसे चेंजेस आते हैं जहाँ से ये पता लगता है कि भाई या तो इसको शुगर हो चुकी है या शुगर होने वाली है, या तो ये डायबिटीज़ इसको है और इसकी शुगर बहुत बढ़ी हुई है, या ये प्री डायबिटीज़ हो चुका है, मतलब शुगर से पहले की स्टेज इसको हो चुकी है। तो दोनों ही चीज़ों में आपको अलर्ट होना चाहिए अगर ये स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम आपको हो रही हैं। तो आज मैं आपको पाँच छः इस तरह के लक्षण बताऊंगा स्किन की बीमारियों के, कि और साथ साथ पिक्चर दिखाता जाऊंगा, कोई बिना पिक्चर के आपको समझ में नहीं आएगा। तो अगर ये इनमें से कुछ लक्षण आपको हैं तो आपको अपनी शुगर चेक करानी चाहिए जाके ज़रूर, और अगर अनकंट्रोल है तो उसको कंट्रोल करिए, और अगर शुरुआत हो गई है तो उसको भी कंट्रोल में लाइए, चाहे दवाइयों से या डाइट से, जैसे भी जो भी आपका डॉक्टर बताए। तो पहले मैं कॉमन चीज़ें बताता हूँ जो सबसे कॉमन है। आ, सबसे पहले कि आंखों के ऊपर एक ऐसे आपके डार्क पैचेस पड़ जाते हैं और जिनको ज़ैंथेलाज़्मा कहते हैं, येलोइश कलर के होते हैं, स्मूथ पैचेस पड़ जाते हैं। कई बार लोगों को लगता है कि ये कोलेस्ट्रॉल हाई होने से होते हैं, लेकिन डायबिटीज़ में भी ये देखे गए हैं। तो पहली निशानी ज़ैंथेलाज़्मा, आंखों के ऊपर, आईलिड के ऊपर इस तरह के येलो पैचेस पड़ जाना। दूसरा एकेंथोसिस निग्रिकेंस, मतलब डार्क एक वेलवेटी स्किन डार्क हो जाती है, बिल्कुल काली हो जाती है, गर्दन के पीछे हो सकती है, आपकी आर्म्स में हो सकती है, नीचे ग्रॉइंस में हो सकती है, इस तरह की हो जाती है। तो ये निशानी होती है कि या तो प्री डायबिटीज़ है या डायबिटीज़ हो चुकी है, ठीक है। और तीसरा स्मॉल बम्प्स बन जाते हैं। अगर ट्राइग्लिसराइड बढ़ जाए शुगर के पेशेंट में तो इसको बोलते हैं इरप्टिव ज़ैंथोमेटोसिस, नाम भी ऐसा है भाई, पढ़ने में इतनी दिक्कत हो रही है। तो इस तरह के स्मॉल बम्प्स बढ़ जाते हैं येलोइश ग्रे कलर के, और ये होते हैं आपके बटक्स पे, मतलब पीछे थाई पे, एल्बो पे, नी में। तो इस तरह की मैं पिक्चर दिखाता जा रहा हूँ, तो आप पिक्चर देखते जाइएगा, आपको समझ में आ जाएगा। तो ये भी एक निशानी हो सकती है कि आपकी शुगर या तो बढ़ गई है या आपको शुगर हो चुकी है। शिन स्पॉट्स, यानी टांगों के ऊपर इस तरह के राउंड ओवल स्पॉट्स, स्पॉट्स पड़ जाते हैं, स्पेशली ब्राउनिश रेडिश हो, रेडिश कलर के होते हैं। अगर शुगर कंट्रोल कर ली जाए तो गायब भी हो जाते हैं, और अदरवाइज़ इन लोगों में ये भी ज़्यादा चांसेस रहते हैं कि इन लोगों को डायबिटिक न्यूरोपैथी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। कई लोगों में स्किन बहुत हार्ड हो जाती है, बहुत थिक हो जाती है, स्पेशली कमर पे, कम स्पेशली शोल्डर पे, नेक पे, ठीक है। तो ये भी एक निशानी होती है कि ये <clears throat> शुगर की निशानी हो सकती है, ठीक है। कई बार ओरल इन्फेक्शन हो जाते हैं, टंग में आप मुंह देखोगे तो येलो कलर का, जैसे थ्रश जिसको कैंडिडाइसिस कहते हैं, वो हो सकता है। वेजाइनल स्किन इन्फेक्शन बहुत कॉमन हो जाते हैं, बार बार वहाँ पे इन्फेक्शन होता रहता है नीचे, तो वो भी ये बताता है कि या तो शुगर अनकंट्रोल चल रही है या फिर इस बंदे को शुगर अभी अभी हो चुकी है। स्किन टैग्स, ठीक है, एक आपके हार्मलेस एक ग्रोथ होती है। आपने, मैं आपको पिक्चर दिखा देता हूँ, फिर वही बात हो गई कि बिना पिक्चर के आपको समझ नहीं आएगा। कभी कभी ये लूज़ होते हैं, कभी कभी स्किन से फिक्स भी हो जाते हैं। जनरली आईलिड पे होते हैं, नेक पे होते हैं, आर्म पिट में होते हैं, ग्रॉइंस में होते हैं, ठीक है। तो ये मैंने कुछ आपको बताया है। और एक और कंडीशन बता रहा हूँ, yellow reddish brown purplish purple colour के पैचेस आपको बन जाते हैं वैक्सी स्किन के साथ, जिसको बोलते हैं नेक्रोबायोसिस लिपोडिका, ठीक है। और तो तो मैंने कुछ कोशिश करी आपको ये दिखाने की कि ये स्किन डिजीज़ हैं, और अगर इस तरह के पिक्चर आप में किसी में भी हो रही है तो आप तुरंत जाके अपनी शुगर ज़रूर चेक कराएं। शुगर है बढ़ी हुई आएगी तो कंट्रोल करें, और अगर अभी भी ये प्री प्री डायबिटीज़ में भी ये होता है। और स्पेशली जो मैं तीन चीज़ें बताना चाहूँगा जो बहुत कॉमन है, एक तो एकेंथोसिस निग्रिकेंस, यानी कि जो ब्लैक गर्दन हो जाती है या ग्रॉइन, यहाँ पे आपको एक बिल्कुल ब्लैक पैच मिलता है, एक ऐसा बिल्कुल ऐसा गर्दन हो जाती है। और एक आपको बम्प्स मिलते हैं, दूसरा स्किन टैग्स, ये तीन चीज़ें बहुत कॉमन हैं, ठीक है। और एक चौथी ज़ैंथेलाज़्मा, जो आंखों के ऊपर आईलिड के ऊपर येलो कलर का पैच पड़ जाते हैं। तो अगर ऐसी बीमारी है किसी को तो भैया कंट्रोल कर लो। कई बार ज़रूरी नहीं होता कि शुगर अपना रूप किसी और रूप में दे के, शुगर ना आपके ऑर्गन पे जगह जगह इफेक्ट डालती है, तो कहीं पे कौन सा इफेक्ट आ जाए, कब कहाँ पे कौन सा इफेक्ट आ जाए पता नहीं है, ठीक है। चलिए, छोटा सा टॉपिक था आज और कोई बहुत बड़ा नहीं है। और अगर ऐसा तो स्किन वाले को भी दिखाएं जाके और अपनी शुगर वाले डॉक्टर को भी दिखाएं। थैंक यू वेरी मच, शुक्रिया, बाय बाय।